नमस्कार, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। मैं हूं नीरज और चलिए आज आपको अपडेट करने जा रहे हैं वो है आपका एडमिशन से रिलेटेड। तो एडमिशन से रिलेटेड एक बहुत बड़ा अपडेट निकल करके आया है। तो इसमें आपका मैं क्लियर करने जा रहा हूं जो Non Vocational Course के जो स्टूडेंट हैं, मतलब कि जो आपका रेगुलर कोर्स के जो स्टूडेंट हैं जिन्होंने चांसलर पोर्टल से फॉर्म भरा है, उसके लिए क्या अपडेट है, फॉर्म भरने का डेट कब तक बढ़ गया है, उसके साथ साथ में मैं बात करूं कि आपका Merit List कब तक आएगा, ये सब चीज़ मैं डिटेल में बात करने जा रहा हूं। अंत तक आप वीडियो पे बने रहेंगे। जो मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर ले, बगल के बेल आइकन को भी दबा ले ताकि हर तरह का अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो मैं बात करूँ Marwari College Ranchi की या फिर ranchi university के अंतर्गत रजिस्टर्ड जितने भी कॉलेजेस हैं उसके लिए ये कॉमन बात होगी, क्योंकि इसमें जो है रूल रेगुलेशन सबका बराबर चलता है। बात करें आपका ranchi university के अंतर्गत में मारवाड़ी कॉलेज भी है जिसमें जनरल कोर्सेस होते हैं, रेगुलर कोर्सेस होते हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं। तो मैं बात करूँ जैसे कि आपका साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स चार साल की जो कोर्सेस है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत में और रेगुलर कोर्सेज जो है उसके लिए फॉर्म भरने की तिथि जो है वो बढ़ा दी गई है, Date Extended हो गया है। जो स्टूडेंट अभी तक फॉर्म नहीं फिलअप कर पाए थे आप अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। कहाँ से? चांसलर पोर्टल से। यहाँ पे बात करें आपका Non Vocational के लिए, तो Non Vocational के लिए क्या है कि उसके लिए ये आपका 22 तारीख तक फॉर्म भरना जा रहा है। और बात करें वोकेशनल कोर्सेज के लिए तो उसके लिए अलग से मैंने वीडियो बना दिया है जिसमें एंट्रेंस टेस्ट होने वाला है, जैसे बायोटेक, बीसीए और बीबीए के लिए। बाकी जितने भी Non Vocational Courses हैं उनके लिए डायरेक्ट एडमिशन होने वाला है। इसके लिए मैं अलग से डिटेल वीडियो बना दिया हूं ऑलरेडी, आप उस पर प्लेलिस्ट में जाकर के चेक कर सकते हैं। जो मेरे चैनल पर पहली बार आए उसको एक चीज़ मैं ये भी बता दूं कि आप नीचे में डिस्क्रिप्शन में WhatsApp का लिंक दिया हुआ है, आप उस पर भी जुड़ सकते हैं ताकि तुरंत आपको हर तरह का अपडेट मिल जाए। तो यह बात करें कि सबसे पहला बात तो फॉर्म आपका जो भरना स्टार्ट हुआ था तो पहला तिथि जो दिया गया था 30 मई तक, 30 मई के बाद में डेट को बढ़ा दिया गया और वो तिथि कितना कर दिया गया, 10 जून तक कर दिया गया। अब 10 जून से जो है तिथि को बढ़ा करके 22 जून 2024 कर दिया गया है। तो ranchi university के अंतर्गत में जितने भी विद्यालय हैं जिनका चांसलर पोर्टल से एडमिशन हो रहा है, जैसे कि मैं बात करूं Gossner college, Marwari college, Ranchi women's college, इस तरह से जितने भी कॉलेजेस हैं, संत, संत एस एस मेमोरियल कॉलेज की बात करें, संत पॉल की बात करें, तो चांसलर पोर्टल से जिनका भी फॉर्म फिलअप हो रहा है उनका क्या है, जनरल कोर्सेज के लिए Date Extended हो गया है 22 जून तक। 22 जून तक आप फॉर्म फिलअप कर लीजिए। जो फॉर्म फिलअप नहीं कर पाए हैं फॉर्म फिलअप कर लीजिए। और बात करें कि आपका जो DSPMU का है, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी की बात करें तो उसका ये ऑलरेडी फॉर्म फिलअप करने का डेट जो है वो 10 जुलाई तक है।
रांची यूनिवर्सिटी अलग है, DSPMU अलग है, जिसको पहले रांची कॉलेज के नाम से जाना जाता था, वो अलग यूनिवर्सिटी है। उसका जो डेट है वो 10 जुलाई तक है। 10 जुलाई तक चांसलर पोर्टल से फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन रांची यूनिवर्सिटी के क्या है, 22 जून तक है। अब सिंपल सी बात करें कि आपका, आप बात करोगे कि आ, Merit List कब आएगा, तो Merit List कब आएगा, तो सबसे पहला बात मैं बात करूं कि डेट जो है एक्सटेंड हुआ है 22 तक। तो 22 तक अगर Date Extended हुआ है तो उससे पहले Merit List नहीं आएगा, ये चीज़ है। क्यों? क्योंकि अभी जितने भी स्टूडेंट फॉर्म फिलअप करेंगे उसके अनुसार ही आपका Merit List डिक्लेयर होता है। तो फॉर्म फिलअप जैसे क्लोज होगा उसके बाद में ही आपका Merit List आएगा। तो पहला Merit List कब आएगा? जब 22 जून के बाद में आएगा। मैं पहले बता रहा था कि 10 जून तक आपका जो फॉर्म है, फॉर्म फिलअप का डेट है, उसके अकॉर्डिंग जो है 15 के आसपास में Merit List आ जाना चाहिए था, लेकिन वो जो है Merit List 15 के आसपास में नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि Date Extended हुआ है फॉर्म फिलअप का। तो आपका जो फॉर्म फिलअप का डेट अगर एक्सटेंड हुआ है तो आप ऑब्वियस सी बात है कि आपका जो है Merit List लेट से आएगा। तो Merit List जो है अगर 22 को आपका फॉर्म फिलअप खत्म होता है तो चांसेस है 25 जून के आसपास में कि Merit List आएगा। ये Non Vocational Courses के लिए था, वोकेशनल के लिए अलग से मैं वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। और आपको जानना है कि Marwari College Ranchi क्यों बेस्ट है, प्लेसमेंट उसमें कितना अच्छा है, क्यों अच्छा है, तो आप अगला वीडियो को ज़रूर देखिएगा, उस पर बहुत सारा डिटेल के साथ में मैंने ऑलरेडी बताया है। बने रहेंगे NKP Production के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।